Hello beautiful souls, welcome back. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, लाइफ में ग्रोथ कर रहे होंगे। गाइस, आज मैं हाजिर हूँ आप सभी के लिए messagefromgod, परमपिता परमेश्वर का, सर्वशक्तिमान ईश्वर का आपके लिए क्या संदेश है। जीवन की कौन सी परेशानियाँ हैं, कौन सी मुश्किलें हैं जिनसे आप रूबरू हो रहे हैं, आप ईश्वर की तरफ देख रहे हैं, ईश्वर से विनती कर रहे हैं, प्रेयर्स कर रहे हैं। कुछ लोग बहुत टाइम से किसी चीज़ को मांग रहे हैं, कोई विश चाहते हैं कि उनकी पूरी हो जाए, तो आज चेक करते हैं कि आप लोगों तक, आप लोगों की प्रेयर्स गॉड तक पहुँची हैं। अगर पहुँची हैं तो वो आपको क्या मैसेज दे रहे हैं आज। चलिए शुरू करते हैं रीडिंग को। रीडिंग यहाँ पर पिक अ कार्ड होगी, आप लोगों के सामने कार्ड सफल करूँगी और तीन कार्ड निकालूँगी मैं। Thank you. Okay, group number three के लिए दो कार्ड निकल कर आए हैं, तो फिर मैं दोनों ले लेती हूँ। मैं इनजस्टिस नहीं करूँगी, जिसके लिए जितना ईश्वर ने दिया है वो उसे ज़रूर से मिलना चाहिए। Thank you. Group number one के लिए कार्ड्स दीजिएगा यूनिवर्स। Thank you. सर्वशक्तिमान ईश्वर का क्या संदेश है ग्रुप नंबर वन के लिए, प्लीज कार्ड दीजिएगा। प्लीज यूनिवर्स मदद करें। Thank you. Group number one के लिए क्या मैसेज है? ग्रुप नंबर वन के लिए चार कार्ड निकल कर आए हैं, तो मैं ले लेती हूँ। ग्रुप नंबर टू के लिए क्या मैसेज है, यूनिवर्स गाइड करें। Thank you. Okay, one more card universe group number two के लिए। ओके, आपके लिए टू निकल कर आए हैं। ग्रुप नंबर थ्री के लिए यूनिवर्स गाइड करें। Thank you. Group number three के लिए। ओके, ग्रुप नंबर थ्री के लिए टू कार्ड्स निकल कर आए हैं। Thank you. और इसका बॉटम ऑफ डेक है यहाँ पर डोर टू रोमांस।
यहाँ से चेक कर लेते हैं कि क्या निकल कर आ रहा है। Thank you universe. Group number one के लिए, ग्रुप नंबर वन के लिए thank you. Group number two के लिए कार्ड्स दीजिए यूनिवर्स, ग्रुप नंबर टू के लिए thank you. Group number three के लिए कार्ड्स दीजिएगा यूनिवर्स, ओके thank you. चलिए शुरू करते हैं रीडिंग को। तो ग्रुप नंबर वन से शुरू करते हैं। वेलकम गाइस, हमारे ग्रुप नंबर वन के लिए रीडिंग शुरू करते हैं। क्या है आपके लिए messages? Receiving, every day is become easier to receive the highest divine plan. Group one के लिए मैसेज है, अगर आप ये सोचते हैं कि आप आज कल के लिए प्लानिंग कर लें, कल का दिन आपको क्या करना है, कैसे करना है, किससे मिलना है, कहाँ जाना है, आपने अगर कल के लिए प्लानिंग आज कर ली है तो आप ये सोचिए कि वो कल प्लानिंग आपकी बिल्कुल चेंज हो जाएगी। आपने आज जो सोचा है कल के लिए, उसमें से आप दो एक काम तो कर पाएंगे, लेकिन आपने जो पूरा सोचा है वो आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हर दिन अकॉर्डिंग टू डिवाइन प्लान चलता है। हम यहाँ पर आने से पहले अपनी पूरी लाइफ का लेखा जोखा रख के आए हैं ऊपर, और हम एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करके आए हैं। उस कॉन्ट्रैक्ट में हमने अपनी बर्थ डेट से लेकर अपनी लाइफ की एंड डेट भी लिखी हुई है। हमने खुद ने अपने हाथों से अपने मरने की तिथि तय की है। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप कल जो करेंगे वो आपने आज सोच लिया है, ऐसा नहीं होता है गाइस। आप कल कुछ भी सोच लें, लेकिन अकॉर्डिंग टू डिवाइन प्लान सारी चीज़ें जानी होती हैं। तो यहाँ पर यही मैसेज आ रहा है परमपिता परमेश्वर की ओर से कि आपको कुछ चीज़ें let go कर देनी है। आप गॉड को सरेंडर कर दीजिएगा और जो चीज़ें आपको पेनफुल सिचुएशन दे रही हैं उनको छोड़ दीजिएगा। ब्रोकन हार्ट, अगर कुछ लोगों की वजह से या कुछ रिश्तों की वजह से आपका हार्ट ब्रोकन है, आपका दिल टूटा है, तो ये आपके लिए कोई एक लेसन है, कोई एक सबक है जो हो सकता है कि आप नहीं सीख रहे थे। आप बार-बार किसी एक ही साइकिल में फंस रहे थे, बार-बार लूप में घूम रहे थे। तो ये आपके लिए मैसेज है कि आप अपने आप को इस लूप से निकालिए, आज़ाद कीजिए इस सिचुएशन से और इस सिचुएशन को चेंज कीजिए जिससे कि आप लाइफ में आगे मूव कर सकें। सेकेंड चक्रा, आर्कएंजल एरियल। आपके अंदर अगर फियर है रिलेशनशिप को लेकर, आप अपने आप को बहुत बाउंड फील करते हो या आप किसी से लव करते हो और वो अदर कास्ट की है, आप अदर कास्ट में हो, आपको समाज का डर लगता है, तो बी करेजियस। समाज, जाति और जितने भी रिचुअल हैं सब यहाँ मदर गाया पर लोगों के बनाए हुए हैं। उनसे आगे निकलकर अपने रिश्ते को पहचानिए। एप्रिशिएशन, अगर कोई आपके लिए कुछ अच्छा काम करता है या आपको प्रेम करता है तो उसको अप्रिशिएट करिएगा।
दिवाली के बाद आएगा क्या वहाँ से?
पेशेंस, आपको कुछ कामों में पेशेंस रखना है और भरोसा रखना है कि जो हो रहा है वो डिवाइन प्लान के अकॉर्डिंग हो रहा है। ओ my God, page of swords and two of cups.
बात है ऐसी है।
Page of swords की एनर्जी है कि आपको क्लैरिटी मिल रही है, आपकी सोच परिपक्व हो रही है और कुछ नया होने वाला है, कुछ नया हो रहा है और कुछ नया होने वाला है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपकी लाइफ में अनफोल्ड होने वाली हैं और कुछ ऐसी कि आपको जैसे कि एक नया थॉट पैटर्न मिलने वाला है। टू ऑफ कप्स, आपकी लव लाइफ में अगर कुछ ब्लॉकेजेस हैं तो इनको रिमूव करने के बारे में सोचिए और सोचिए कि किस तरीके से ये ऑब्स्टिकल्स ख़त्म किए जा सकते हैं। माइंडफुल बनिएगा और अपनी रिलेशनशिप को बेहतर बनाइएगा। तो ये हैं ग्रुप वन के लिए रीडिंग। उम्मीद करती हूँ आपको आपके आंसर्स मिले हों। रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you so much for watching.
क्या है? बारह तारीख का।
Welcome group two. हमारे जिन भी व्यूअर्स ने ग्रुप नंबर टू चुना था, चेक कर लेते हैं कि आपके लिए सर्वशक्तिमान ईश्वर के क्या मैसेजेस हैं, परमपिता परमेश्वर की ओर से आपको क्या मैसेज दिए जा रहे हैं। Divine abundance, courage, angel of love, healer of the ages, the star and the chariot. Guys, congratulations, आपके लाइफ में अबंडेंस आ रहा है और दीपावली है और माँ लक्ष्मी का आगमन हो रहा है आपके घर में।
Learn to be abundance not chase it. तो आपके लिए मैसेज है कि आपको अपनी लाइफ में किसी भी चीज़ को चेज़ नहीं करना है, चाहे वो पर्सन हो, चाहे लव हो या आपके लिए पैसा हो। आपको किसी चीज़ का पीछा नहीं करना है, बस आपको मैग्नेट बनना है और वो चीज़ें खुद आपके पीछे आएंगी। एंजल ऑफ स्ट्रेंथ, आपको स्ट्रेंथ मिलेगी लाइफ में। और आने वाले टाइम में कुछ लोग मुझे खुद पर वर्क करते हुए दिख रहे हैं। कुछ डिवाइन फेमिनाइंस अपने कैरियर पर, अपनी ब्यूटी पर और अपने आसपास की चीज़ों को खूबसूरत बनाने पर वर्क कर रही हैं। यहाँ पर मुझे क्रिस्टल दिख रहा है। कुछ व्यूअर्स हो सकता है कि रेकी में इंटरेस्टेड हों और रेकी हीलिंग करना चाहते हों, रेकी हीलर बनना चाहते हों, या फिर आप क्रिस्टल वगैरह की कोई शॉप ऑनलाइन ऑन करना चाहते हैं, या आप क्रिस्टल बाय करना, सेल करना, ये आपका टारगेट बन रहा है या आप इंटरेस्टेड हैं इस चीज़ में, तो आपके लिए वो रास्ते खुल रहे हैं। यूनिवर्स आपको अलाउ कर रही है, यूनिवर्स आपको हेल्प करेगी, आप इस फील्ड में आगे बढ़ सकते हैं। हीलर ऑफ द एजेस, हमारे कुछ व्यूअर्स यहाँ पर हीलर्स हैं, रेकी हीलर हो सकते हैं, एम्पाथ हो सकते हैं, प्राणिक हीलिंग करते हैं। तो आप लोग ऐसे ही इस पथ में आगे बढ़ते रहिएगा, यूनिवर्स आपको गाइड करेगी। एंजल्स और गॉड आपके प्रोटेक्टर हैं, वो आपको मैसेजेस सेंड करते रहते हैं, टाइम टू टाइम वो आपको गाइडेंस दे रहे हैं। The chariot and the star, आपकी लाइफ में अबंडेंस आ रहा है और यहाँ पर आपकी एक भी विश ग्रांटेड हो गई है। परमपिता परमेश्वर ने आपकी विश कबूल कर ली है और उसके लिए उनकी तरफ से बहुत सारी एनर्जी, पॉजिटिव ऊर्जा आपकी ओर आ रही है। आपकी एक बड़ी मन्नत पूरी हो चुकी है। ईश्वर ने आपकी प्रार्थना सुन ली है, आपकी याचना सुन ली है। आप तक बहुत जल्द उनका मैसेज और उनके अबंडेंस पहुंचने वाली है। ये है रीडिंग ग्रुप टू वालों के लिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको आपके आंसर्स मिले होंगे। रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं, पहली बार आपने वीडियोस देखे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much for supporting me. Welcome group three. हमारे जिन भी व्यूअर्स ने ग्रुप नंबर तीन को चुना है, देख लेते हैं कि आपके लिए यूनिवर्स का, परमपिता परमेश्वर का, सर्वशक्तिमान ईश्वर का क्या संदेश है।
Angel of balance, first chakra archangel Michael, grounded karma
तो नहीं है।
और हमारे व्यूअर्स के अंदर बैलेंस आ रहा है। हो सकता है कि आप लोग चक्रा मेडिटेशन करते हैं और आपने अपना फर्स्ट चक्रा, रूट चक्रा बहुत अच्छे से एक्टिवेट कर लिया है और आप काफ़ी बैलेंस में आ चुके हैं। लाइफ को आप पॉजिटिवली देखने लगे हैं, दुनिया को देखने का तरीका आपका बदल गया है, क्योंकि जब चक्रा अलाइनमेंट में आते हैं तो सारी बातें जैसे कि हमारे सामने खुल जाती हैं, यूनिवर्स के बहुत सारे राज हमारे सामने ओपन हो जाते हैं। तो आपका रूट चक्रा यहाँ पर बैलेंस होता हुआ दिख रहा है मुझे, और ये सर्वशक्तिमान ईश्वर की, परमपिता परमेश्वर की आपके ऊपर ब्लेसिंग्स हैं कि आपकी लाइफ में बैलेंस आ रहा है। ऊपर वाले की दया से, ऊपर वाले की कृपा से आपकी लाइफ में बैलेंस आ रहा है और आप आने वाले फ्यूचर में एक बहुत ब्राइट इमेज बनकर उभरेंगे या उभरेंगी। यहाँ पर इजिप्ट के पिरामिड दिख रहे हैं मुझे और यहाँ पर मून दिख रहा है। आप साइकिक हीलर, एम्पाथ हो सकती हैं या आपके अंदर बहुत दैवी गुण हैं, आप दूसरों के प्रति बहुत दया और काइंडनेस फील करती हो या करते हो और आप कभी किसी का बुरा नहीं चाहती या बुरा नहीं चाहते। इसी वजह से आप ईश्वर के बड़े प्यारे हैं। ग्राउंडेड कर्मा, यहाँ पर वही एनर्जी है, रूट चक्रा की एनर्जी है और रूट चक्रा जब बैलेंस होता है तो हम अपने आप ग्राउंडेड हो जाते हैं, मदर गाया से हमारा कनेक्शन बनता है और रूट चक्रा को, रूट चक्रा का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। ग्राउंडेड, आपकी एनर्जी बहुत ग्राउंडेड बनी हुई है और आने वाले टाइम में आप खुद को और भी ज़्यादा पीसफुल महसूस करेंगे। आपके अंदर एक कामनेस आ रही है, आसपास की सिचुएशन आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेंगी। आपको ये एहसास हो जाएगा कि जो हो रहा है वो वो सब अकॉर्डिंग टू डिवाइन प्लान हो रहा है। बेवजह आपके चिंता करने से या आपके तकलीफ़ में रहने से या आपके बहुत ज़्यादा टेंशन में रहने से चीज़ें आपके अकॉर्डिंग नहीं चलेंगी। ये बात आपको आने वाले समय में बहुत अच्छे से पता चल जाएगी या आपको अभी तक काफ़ी उसका एहसास हो चुका है। यहाँ पर बटरफ्लाइज हैं, देखिए ये मदर गाया दिख रही है मुझे। यहाँ पर देखिए ये गाय बिल्कुल शांत बैठी हुई है उसके सर पे एक पैरट बैठा हुआ है, लेकिन वो उसको परेशान नहीं कर रही या उसको हिला नहीं रही, क्योंकि वो अपनी कामनेस सिचुएशन में है, उसे फ़र्क नहीं पड़ रहा है। जैसे कि आपने देखा होगा महात्मा बुद्ध एक बन बना हुआ रहता है, वो बन नहीं है, वो असल में स्नेल्स हैं और ये स्नेल्स उनके सिर पर अपना एक कवच बना लेती थी, जिससे कि सूर्य की तपती हुई किरणें उनके सर को या उनके थर्ड आई चक्रा को, उनके क्राउन चक्रा को नुकसान ना पहुंचा सकें। क्योंकि जब वो मेडिटेशन करते थे तो सुबह से शाम हो जाती थी और आप लोग जानते हैं कि बौद्ध मॉन्क होते हैं वो अपने सर पर बाल नहीं रखते हैं। जब वो मॉर्निंग में मेडिटेशन करने के लिए बैठते थे तो उनको पूरा दिन हो जाता था ध्यान की अवस्था में, और जब सूरज बिल्कुल ऊपर चढ़ता था तो उस वक्त स्नेल्स आकर उनके सर पे एक हेलमेट जैसा बना लिया करते थे, जिससे कि उनके क्राउन चक्रा को, उनके सिर को किसी तरह कोई परेशानी ना हो धूप से। तो यहाँ पर वही चीज़ मुझे आपके अंदर भी दिख रही है आती हुई, और ये सब अकॉर्डिंग टू डिवाइन प्लान होने वाला है, ईश्वर की कृपा से होने वाला है। कर्मा, कुछ चीज़ें लाइफ में ख़राब हो सकती हैं, वो पास्ट की हैं, वो रिलीज़ करिएगा और आगे बढ़िएगा। Five of pentacles, wheel of fortune. हो सकता है कि अभी तक आपने लाइफ में बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स देखे हैं, बहुत सारे फेलियर्स देखे हैं, लेकिन अब आपकी लाइफ टोटली चेंज होने वाली है। जितना आप रोए हैं, तरसे हैं, तकलीफ़ में रहे हैं, अपना दिल दाब कर रहे हैं, मन मार मार कर रहे हैं, अब सारी अबंडेंस आपकी लाइफ में आ रही है और वो सिर्फ ईश्वर की वजह से, ईश्वर की कृपा से। तो उम्मीद करती हूँ गाइस आपको आपके आंसर्स मिले होंगे, रीडिंग पसंद आई होगी, और रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। थैंक यू आपका कीमती समय देने के लिए। Thank you so much for watching.